हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, गर्मी का सीज़न इतना बढ़ गया है कि कुछ न कुछ ठंडा खाने का तो मन करता ही है। तो आज हम लोग बनाएंगे dahi bada, जो कि बहुत ही झटपट बनकर रेडी हो जाएगी और बहुत ही टेस्टी बनती है। बनाने में कोई भी परेशानी नहीं होगी, न इनो का यूज़ करेंगे न किसी चीज़ का यूज़ करेंगे। यहाँ मैं एक कटोरी उड़द का दाल ले ले रही हूँ, उसको ओवरनाइट के लिए भिगो कर रख लिए हैं। अब मैं यहाँ ले ले रही हूँ एक जार, इसमें डालेंगे ये दाल को, भिगो हुआ दाल को, और ऊपर से डाल देंगे दो हरी मिर्च। आप इस समय चाहते हैं तो आप अदरक का टुकड़ा भी ले लें। गर्मी का सीज़न है इसलिए मैं अदरक का टुकड़ा नहीं ली हूँ। पानी डालकर और इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए, पतला पेस्ट तैयार नहीं करना है, इसका पेस्ट थोड़ा सा गाढ़ा ही रखना है। ये हमारा पेस्ट देखिए इसमें ट्रांसफ़र कर लिए हैं। मैं इसको दो बैच में पीस कर रेडी करी थी, तो इसमें थोड़ा सा पानी और सेकंड वाला बैच में मैं डाल दी थी। ये देखिए, अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा मसाला। हींग डालेंगे और डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा, साबुत जीरा डालेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यदि आप इसे गर्मी के सीज़न में बना रहे हैं तो आपको इनो डालने की ज़रूरत नहीं है। मैं इसमें इनो का यूज़ नहीं करी थी। इधर कढ़ाई को गरम कर लेंगे और उसमें डालेंगे तेल। तेल को गरम होने के बाद इसमें डालेंगे अब जो बैटर है उसको थोड़ा-थोड़ा इसमें करके डालेंगे हाथों की मदद से। आप चाहते हैं तो स्पून की मदद से इसमें डाल सकते हैं। मेरे किचन में सुबह सुबह धूप आता है इसलिए आपको धूप दिख रहा होगा, इसका क्या ही कर सकते हैं। ये देखिए, एक तरफ से इसको golden brown होने देंगे, उसके बाद इसको पलट लेंगे। ये देखिए, ये हमारा golden brown हो चुका है। अब मैं इसको निकाल लूँगी एक बर्तन में। इसे हाई फ्लेम पे नहीं सेकना है, इसको लो मीडियम फ्लेम पे ही तलना है। ये देखिए, फिर से मैं सेकेंड बैच को रेडी कर ले रही हूँ।
एक कटोरी उड़द दाल से मैं लगभग पंद्रह से बीस दही बड़े बनाकर रेडी करी थी। दो से तीन बैच, तीन से चार बैच में मैं इसको फ्राई करी थी, तो मैं दो बैच आपको दिखला रही हूँ। ये देखिए, ये भी फ्राई हो चुका है। अब मैं इसको निकाल लेती हूँ। ये देखिए, इतना सारा दही बड़ा बनकर मेरा रेडी है। देखिए कितना सॉफ्ट बनकर रेडी हुआ है। देखिए, अब चलिए बना लेते हैं इसके लिए दही। यहाँ मैं लगभग आधा के जी नहीं, तीन से चार सौ ग्राम दही ली हूँ और इसको अच्छी तरह से फेंट ले रहे हैं। इसमें डालेंगे पानी। इसको थोड़ा लिक्विड करना है मुझे। ये देखिए, इस तरह से और पानी मैं डाल ले रही हूँ। उसके बाद इसमें मैं डालूँगी नमक। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक जाएगा। नमक को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब चलिए एक और बाउल लेते हैं, उसमें डालेंगे गर्म पानी और इसमें डीप करेंगे ये बड़े को। इसमें डीप करेंगे और डायरेक्ट दही में डालते जाएंगे। इससे जो दही बड़े होते हैं वो सॉफ्ट बनते हैं और जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है वो निकल जाता है। ये देखिए, इसी तरह से मैं सारे दही बड़े को इसमें डिप करूँगी और दही में डालते जाऊँगी। ये देखिए, जो एक्स्ट्रा है, जो पानी था उसको मैं फेंक दे रही हूँ और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दे रहे हैं। अब मैं इसमें लगाऊंगी तड़का। तड़का में मैं डाली थी जीरा, हींग और तीन से चार छोटे वाले लाल मिर्च। इसे मिक्स कर लें और इसे तीन से चार घंटे के लिए सेट होने देंगे। ये देखिए, तीन से चार घंटे बाद ये दही बड़े फूल कर रेडी हो गए हैं। अब चलिए इसको सर्व करते हैं। यहाँ मैं ले रही हूँ एक बाउल, उसमें डालेंगे ये दही बड़े। छः से सात दही बड़े मैं इसमें डाल रही हूँ। आप जितना पसंद करते हैं उतना ले लें। और मैं इसमें डाली हूँ थोड़ा सा पा-, दही वाला पानी जो जिसमें डिप किए थे वो। और इधर मैं रख ली हूँ थोड़ा सा गाढ़ा दही। इसके ऊपर गाढ़ा दही को रख लेंगे। ये देखिए इस तरह से। साइड में मैं जीरा को भून कर ले ली हूँ। जीरा में मैं थोड़ा सा काला नमक मिक्स कर ली हूँ। इस-, अब इसके ऊपर मैं ये जीरा और काला नमक को छिड़क लूँगी इस तरह से।
ये देखिए, अब इसके ऊपर मैं डालूँगी हरे धनिया की चटनी। हरे धनिया की चटनी से बहुत ही टेस्ट इन्हेंस हो जाता है, बहुत ही टेस्टी बन जाता है। आप यदि पसंद करते हैं तो डालें, नहीं पसंद करते हैं तो नहीं डालें। मुझे तो बहुत पसंद है। अब मैं इसमें डालूँगी खट्टी मीठी इमली का चटनी, जो कि टेस्ट को और ज़्यादा इन्हेंस कर देता है। ये देखिए, इसको मैं पूरे दही बड़े में रख लूँगी। इसके ऊपर फिर से मैं थोड़ा सा जीरा पाउडर को डाल रही हूँ और मैं इसके ऊपर डाल दूँगी थोड़ा सा भुजिया। ये देखिए, ये हमारा दही बड़ा बनकर रेडी है। इस गर्मी में आप भी दही बड़ा बनाकर खा सकते हैं। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और आप फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगे और आप इसे ज़रूर बनाकर अपने घरों में खाइएगा और बताइएगा ज़रूर कि कैसा बना था। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye and take care.